नमस्कार, आप देख रहे हैं Loktantra, मैं हूं आपके साथ अक्षय गौर। आज हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश में नियुक्तियों की। UP में नियुक्ति को लेकर राज्य सरकार हमेशा विवादों में रहती। सरकार अपने चहेतों को मलाईदार पदों पर बैठाने की कोशिश करती है, इस तरह के आरोप लगते रहे हैं। हमेशा ये आरोप लगते रहे कि सरकार नियमों की अनदेखी कर अपने करीबियों की नियुक्ति करती है और फिर वो मामला अदालत तक जा पहुंचता है। सरकार की ओर से की गई नियुक्तियों को अदालत में चुनौतियां दी जाती हैं। Lokayukta का मामला अभी सुप्रीम कोर्ट में अटका ही हुआ है कि डीजीपी की नियुक्ति भी इलाहाबाद हाई कोर्ट में उसे चुनौती दी गई। वहीं हाईकोर्ट ने अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध संस्थान के उपाध्यक्ष उमेश दीक्षित को हटाने के भी आदेश दे दिए हैं। राज्य मानवाधिकार आयोग अध्यक्ष पद की नियुक्ति का मामला भी हाईकोर्ट में पहुंच चुका है। यानी हम यही कह सकते हैं कुल मिलाकर कि हर नियुक्ति के लिए सरकार को अदालत में जवाब देना पड़ता है। कई बार सरकार को झटका लग चुका है, अदालत को संज्ञान लेते हुए फैसला लेना पड़ा और उसके बाद भी सरकार अपने चहेतों को बैठाने के लिए नियमों की अनदेखी कर नियुक्ति कर देती। ऐसे में सरकार के फैसले लेने की क्षमता पर सवाल भी उठते रहे। इसी मुद्दे पर है हमारा आज का Loktantra. जहां उत्तर प्रदेश सरकार की मुसीबतें कम होने का नाम नहीं ले रही, सरकार की हर नियुक्तियों को अदालत में चुनौती दी जा रही। Lokayukta की नियुक्ति अभी सुप्रीम कोर्ट में फंसी कि नए डीजीपी Javeed Ahmed का मामला अब हाई कोर्ट तक जा पहुंचा है। सीनियर अधिकारियों के रहते हुए Javeed Ahmed को डीजीपी बनाए जाने पर एक याचिका दाखिल की गई। वहीं मानवाधिकार आयोग का मामला भी अदालत में पहुंच चुका है। हाईकोर्ट ने अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध संस्थान के उपाध्यक्ष उमेश दीक्षित को हटाने के आदेश भी दिए हैं। आखिर सरकार की ओर से नियुक्तियों पर सवाल क्यों उठता है? क्यों सरकार ऐसे फैसले लेती है जिसे अदालत में सुलझाया जाता है? अखिलेश सरकार नियुक्तियों की फांस में फंसती जा रही है। सरकार की ओर से हर नियुक्ति सवालों के घेरे में। नियुक्ति सरकार करती है, लेकिन मामला सुलझता है अदालत में। Lokayukta की नियुक्ति का मामला अभी सुलझा भी नहीं था कि डीजीपी की नियुक्ति, मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति, अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध संस्थान के उपाध्यक्ष को लेकर सरकार पर सवाल उठ रहे हैं। सभी नियुक्तियां अदालत तक पहुंच गई हैं। आखिर सरकार के हर फैसले पर सवाल क्यों उठता है? क्यों सरकार कटघरे में खड़ी हो जाती है? नवंबर 2015 में जस्टिस रफत आलम को राज्य मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष बनाया गया। उनकी नियुक्ति को राजभवन से हरी झंडी भी मिल चुकी है। अब मामला हाईकोर्ट में पहुंच गया है। जस्टिस आलम फिलहाल कैट दिल्ली में चेयरमैन। याचिकाकर्ता की माने तो कैट के नियम में साफ तौर पर कहा गया है कि इस पद को संभालने के बाद वो राज्य या केंद्र में किसी भी सरकारी पद को नहीं संभाल सकते।
एस आर आलम की नियुक्ति की गई है जो पूर्णतया अवैध है और इसलिए आज सामाजिक कार्यकर्ता डॉक्टर नूतन ठाकुर की तरफ से मैंने एक याचिका माननीय उच्च न्यायालय में दाखिल किया है, जिसके माध्यम से उत्तर प्रदेश के राज्यपाल का वो आदेश रद्द करने की मांग की गई है, जिसके माध्यम से श्री एस आर आलम को उत्तर प्रदेश मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष बनाया गया है।
हालाँकि जस्टिस रफत आलम ने अभी इस पद को नहीं संभाला। वहीं इलाहाबाद हाईकोर्ट के लखनऊ बेंच ने अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध संस्थान के उपाध्यक्ष उमेश दीक्षित को हटाने के आदेश दे दिए। साथ में सरकार को कड़ी फटकार लगाते हुए 7 जनवरी तक दूसरे उपाध्यक्ष की नियुक्ति करने को भी कहा है।
आपने किस तरह से एक इटावा के निवासी को, जो गैर भिक्षु है, जो बौद्ध धर्म का मानने वाला नहीं है, उसको आपने जो उमेश दीक्षित, सिर्फ उसको नियुक्ति कर दिया, गलत तरीके से नियुक्त कर दिया गया था 12 सितंबर 2015 को। उसके नियुक्ति को गलत माना और फटकार लगाते हुए उनकी नियुक्ति को निरस्त करने का वो किया कि उसको निरस्त करते हुए दूसरी नई नियुक्ति किसी भिक्षु को बनाते हुए तब आए।
Javeed Ahmed को सूबे का डीजीपी बनाने पर हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच में याचिका दाखिल की गई। जावीद की नियुक्ति पर सवाल उठाए गए। याचिका में सुप्रीम कोर्ट के उस आदेश को आधार बनाया गया, जिसमें कहा गया था कि तीन वरिष्ठतम आईपीएस अधिकारियों में से एक को ही राज्य का डीजीपी बनाया जा सकता है। याचिका में कहा गया है कि UP में Javeed Ahmed से तेरह सीनियर आईपीएस अफसर मौजूद हैं, जिनमें आठ अफसर अभी राज्य सरकार में काम कर रहे हैं, जबकि चार आईपीएस अफसर केंद्र सरकार में डेपुटेशन पर हैं।
उत्तर प्रदेश के नवनियुक्त डीजीपी श्री Javeed Ahmed के खिलाफ एक रिट दाखिल किया है, जिसमें माननीय उच्च न्यायालय से कहा गया है कि वो Javeed Ahmed से पूछे कि वे सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ नियुक्त किए गए Javeed Ahmed किस अधिकार से अपने पद पर बने हुए हैं।
अब देखना होगा कि सरकार इन नियुक्तियों पर उठे सवाल का हाईकोर्ट में कैसे जवाब देती है। सवाल उठता है कि आखिर सरकार हर बार क्यों गलत फैसले की फांस में फंसती है और अदालत में हर नियुक्ति को चुनौती दी जाती है। लखनऊ से अनूप कुमार के साथ खुर्रम निजामी की रिपोर्ट, एपीएन। यहाँ तो आज Loktantra में हम चर्चा करेंगे उत्तर प्रदेश में हो रही नियुक्तियों और उन पर खड़े हो रहे सवालों की। UP में नियुक्तियों को लेकर राज्य सरकार हमेशा ही विवादों में रही है। सवाल इस बात को लेकर उठते हैं कि क्या अदालत पहुंचकर ही नियुक्तियों के मामले सुलझ पाएँगे। इस पर हम चर्चा करेंगे। सभी खास मेहमान हमारे साथ जुड़ चुके हैं। हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता हरीश श्रीवास्तव जी जुड़े हैं। हरीश श्रीवास्तव जी, बहुत स्वागत है इस चर्चा में शामिल होने के लिए। ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के सदस्य अशोक सिंह जी हमारे साथ जुड़े हैं। अशोक सिंह जी, बहुत स्वागत है आपका भी चर्चा में शामिल होने के लिए। वरिष्ठ पत्रकार प्रदीप कपूर साहब हमारे साथ हैं। प्रदीप जी, बहुत स्वागत है इस चर्चा में शामिल होने के लिए। और अशोक पांडे जी हमारे साथ जुड़े हैं, हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच के वरिष्ठ अधिवक्ता हैं। सर, बहुत स्वागत आपका भी इस चर्चा में शामिल होने के लिए।
सबसे पहले प्रदीप कपूर साहब, मैं आपके पास ही आना चाहूंगा। क्या वजह है नियुक्तियों के मामले में UP सरकार का ट्रैक रिकॉर्ड बेहद खराब होता जा रहा है? तमाम नियुक्तियां जो हुई हैं उनको लेकर सवाल सरकार पर उठते रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद जो हैरानी होती है कि सरकार सबक लेने को तैयार नहीं होती है। कैसे देखते हैं इन नियुक्तियों को आप?
देखिए अक्षय जी, जिस तरीके का अपॉइंटमेंट तमाम सरकारों में होता है और सरकार अपने हिसाब से लोगों को नियुक्त करती है और बाकी लोगों की जो महत्वाकांक्षा होती है उस पोस्ट के लिए वो उसको चैलेंज किया जाता है और उसको चैलेंज करने के लिए तरह तरह की दलीलें दी जाती हैं और कोर्ट से आखिर फैसला होता है कि वो जो चुनाव हुआ है वो सही हुआ या गलत हुआ है, जैसा कि Lokayukta के मामले में देखा या और आपने देखा।
जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी।
अब रही बात Police की, तो जहाँ तक मेरे इतने साल के जो तजुर्बा है पत्रकारिता का Javeed Ahmed साहब के बारे में कि उनकी छवि अच्छी है और एक कुशल प्रशासक के रूप में वो देखे गए हैं और उनका जो विरोध हो रहा है वो चूंकि माइनॉरिटी कम्युनिटी के हैं इसलिए विरोध हो रहा है और तमाम जो सीनियर लोग हैं जो उपेक्षित हुए हैं उनकी तरफ से ये दबाव है और ये सिलेक्शन पोस्ट है।
जी। हम्म। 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 जी। हम्म।
देखिए, ये कभी पहली बार नहीं हुआ है कि किसी को सुपरसीड करके कोई डीजीपी बना हो।
जी। हम्म।
ये तो हमें 77 से मालूम है कि श्रवण टंडन थे, उनको हटा के लाल सिंह वर्मा बने और तब से लगातार ऐसा नहीं हुआ है कि किसी सीनियर आदमी को ही बनाया गया हो।
जी।
ये सरकार का डिस्क्रिप्शन होता है कि जिसको वो उचित समझती है उसको वो बनाती है।
हम्म। हम्म।
तो जाहिर बात है कि जिस तरीके के अपॉइंटमेंट्स हो रहे हैं और जिस तरीके का जो माहौल है उसमें एक सवालिया निशान लग जाता है।
हम्म।
लेकिन जहां तक कि Javeed Ahmed का मामला है, मैं व्यक्तिगत रूप से जानता हूं कि उनके नियुक्ति में मुझे नहीं लगता कि कोई खास विवाद का विषय हो।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी, उनकी ईमानदारी और निष्ठा पर सवाल हम बिल्कुल भी नहीं खड़े कर रहे हैं, लेकिन जो सवाल उठाने की कोशिश की जा रही है कि क्या उन अधिकारियों को अनदेखा कर देना जो सीनियरिटी में भी हैं, तो उनके साथ ये गलत व्यवहार नहीं होगा? प्रदीप जी।
लेकिन अक्षय जी, ये कोई पहली बार तो नहीं हुआ है
हम्म।
कि ये पहली बार इस तरह से कोई अपॉइंटमेंट हुआ हो जिसको कि चैलेंज किया जा रहा हो।
जी। बीजेपी को इसमें थोड़ा ऐतराज है।
अच्छा, या तो अगर इस तरह का कोई सेट नॉर्म होता कि जो सीनियर मोस्ट होगा।
हरीश श्रीवास्तव जी। जी।
सुनिए अक्षय जी, अक्षय
हम्म। जी जी जी।
देखिए, बीजेपी का तो मामला यह है कि जिस Police ऑफिसर ने 6 दिसंबर बाबरी मस्जिद गिरवा दी, उसको उन्होंने बतौर तोहफा जो है उसको मेंबर पार्लियामेंट बनाया,
हम्म। जी। हम्म।
तो उनका नजरिया तो अलग है।
ऐसा है कि नॉनसेंस, ऐसा है कि नॉनसेंस बातें करने के लिए हम लोग नहीं बैठे हुए हैं, ठीक है।
हम्म। जी। जी, अशोक पांडे जी, मैं आपके पास आऊंगा, लेकिन सवाल इस बात को लेकर जो उठाए जा रहे हैं।
अगर किसी को डिफेंड करने पत्रकार नहीं, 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 एक मिनट, नहीं, एक मिनट सुनिए आप, नहीं, एक मिनट सुनिए आप।
जी। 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 हम्म।
ए, ए, ए प्योरली लीगल इशू है, इसमें राजनीति को और, और जो महोदय अपॉइंट हुए हैं उन, वो काबिल हैं कि नाकाबिल हैं, इसका कोई सवाल ही नहीं है।
जी। हम्म। हम्म। जी।
इसी तरह की नियुक्तियां होती थी और लोग छह छह महीना के लिए में हटा दिए जाते थे, इसीलिए उत्तर प्रदेश के पूर्व डीजीपी श्री प्रकाश सिंह ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल किया और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि संविधान के 142 के तहत हमको ये अधिकार है कि हम किसी विषय पर कोई निर्देश पूरे देश में जारी करें और उसी का पालन करते हुए हमें निर्देश देते हैं कि जो भी व्यक्ति डीजीपी नियुक्त होगा वो तीन साल के लिए दो साल के लिए कम से कम उसका टेनर होगा और जो जो भी व्यक्ति डीजीपी नियुक्त हो जाएगा वो दो साल तक काम करेगा।
जी। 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 हम्म। जी। जी।
और इसी कारण से तमाम लोग देखते हैं, आप कभी सीबीआई डायरेक्टर हुआ या सेंट्रल में होम सेक्रेटरी हुए, वो सब जैसे नियुक्त होते हैं तो उनका सबका कार्यकाल दो वर्ष का होता है।
हम्म। जी। हम्म।
तो इसलिए आवश्यक नहीं है कि जिसका पांच साल कार्यकाल हो उसका आप नियुक्त करो।
हम्म।
और दूसरे उसने ये कहा कि जो public service, union public service commission है वो तीन नाम सेलेक्ट करेगा सीनियरिटी के आधार पर और जिनमें से राज्य तीन नाम का panel union public service commission बनाएगा और उसमें से एक आदमी को राज्य सरकार नियुक्त करेगी।
जी। हम्म। जी। हम्म।
तो this is a purely a legal issue.
जी।
इसमें किसी भी राजनीति का, किसी भी किसी की चमचागिरी हम करें, किसी को कहे कोई अच्छा है कोई बुरा है।
हम्म। हम्म।
आ, अगर आप ये कहते हो कि बहुत अच्छे हैं तो इसका मतलब कि जो आपके डीजी इंटेलिजेंस हैं, आपके जो, जो बकिया जो डीजी तेरह डीजी हैं, क्या वो आपके नाकारा हैं?
जी। जी। हम्म।
अगर वो नाकारा हैं, they are Incompetent, तो उनको आप उनसे उनके पास हटा दीजिए आप।
hmm. जी। हम सवाल और इस बहस को इसीलिए लेकर आए हैं अशोक पांडे जी, हम इस बहस को लेकर इसीलिए लेकर आए हैं कि इस पर सियासत बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए।
लेकिन ऐसे छोटे छोटे ब, ब, नहीं बड़ों का बड़, नहीं बड़ों का छोट
नियम कायदों के हिसाब से तो चलना जिम्मेदारी हम सभी की है ना, सरकार की भी है।
बड़ों का छोटों से अपमान नहीं होना चाहिए। ऐसा है वरिष्ठ
सरकार की भी जिम्मेदारी है कि कम से कम रूल्स रेगुलेशंस को आप पालन तो करेंगे ना।
नहीं वरिष्ठ जब
अशोक पांडे जी।
नहीं जब सीनियर मोस्ट जब सीनियर मोस्ट व्यक्ति जो है चीफ सेक्रेटरी होता है, जब जब सीनियर मोस्ट व्यक्ति चीफ सेक्रेटरी होता है तो सीनियर मोस्ट व्यक्ति डीजीपी क्यों नहीं होगा?
जी। हम्म। हम्म।
अगर वो इनकॉम्पिटेंट है तो उसको हटाओ वहां से, डिसमिस करो सेवा से।
जी। हम्म। तो इस नियुक्ति को आप किस तरह से देखते हैं?
सीधा सीधा सवाल है।
Javeed Ahmed साहब की नियुक्ति के बारे में पहले चर्चा करते हैं।
जा, Javeed Ahmed की नियुक्ति जो सीनियर मोस्ट तीन हैं उन्हीं में से कोई हो सकता है जिसका रिकॉर्ड अच्छा हो।
जी। हम्म।
इसके अलावा सरकार के पास सुप्रीम कोर्ट जजमेंट के हिसाब से कोई ऑप्शन नहीं था।
जी। हम्म।
ये सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट का, देश की कानून का, रूल ऑफ लॉ का ये पूरी तरह उल्लंघन है और ये, ये उच्चतम न्यायालय के निर्णय का एक कंटेंट भी है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
ऐसा नहीं कि आप, आप चपरासी, आप किसी बहुत छोटे आदमी को, किसी जूनियर मोस्ट आईएएस को आप क्यों नहीं चीफ सेक्रेटरी बना देते?
हम्म। हम्म। तो इसमें तो सरकार की गलती है ना कि सरकार नियमों को अनदेखा करती है।
आप कहते अभी कल तो ये भी होने लगा कि हम कि आईएएस है सब
इसके पीछे क्या आप देखते हैं कि सरकार में फैसले लेने की क्षमता कम है, या फिर आपको लगता है कि जानबूझकर सरकार ऐसे फैसले कर रही है?
नहीं, जानबूझ कर भी है। दूसरे और दूसरे रामचरित मानस चौपाई है, सचिव वैद गुर तीन जो प्रिय बोले भयास, राजधर्म तुम तीन का होए बेगही नाश।
हम्म। हम्म।
मैं मुख्यमंत्री को मैं सज्जन व्यक्ति मानता हूँ, लेकिन जो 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 सचिव हैं, सचिव अपने पद के लिए डरे रहते हैं कहीं हमको हटा हटा न दिया जाए, तो सचिव चमचागिरी में उनको कानून नहीं बनाते।
जी। हम्म। जी।
और राजनेता, मैंने बहुत राजनेताओं देखा है, राजनेताओं को कानून नहीं आता है, कानून बताने वाले उनको सही बात बताते नहीं है।
हम्म। हम्म। ठीक है, ठीक है, ठीक है। हरीश श्रीवास्तव जी,
इसी कारण जो दूसरी नियुक्ति अभी हुई है, मानवा नहीं जो मानवा नहीं एक मिनट की है, मानवाधिकार आयोग में जो नियुक्ति हुई है।
ठीक है सर, आऊंगा आपके पास, आऊंगा। हरीश श्रीवास्तव जी, आप किस तरह से देखते हैं, क्योंकि सरकार नियुक्तियों के मामले में हर मोर्चे पर फेल साबित होती नजर आई है। तमाम नियुक्तियों को लेकर नौबत कोर्ट तक जाने की पहुंची, जहां पर कोर्ट के सामने जवाब देना पड़ा। ये सब परिस्थितियां होने के बावजूद सरकार सबक लेने को तैयार नहीं है।
अक्षय जी, कहीं न कहीं जब ट्रांसपेरेंसी का अभाव होता है, कहीं न कहीं जब मेरिट के आधार पर निर्णय नहीं होते हैं, तो इस तरह की जो ये लगातार सपा सरकार में नियुक्तियों को लेकर के विवाद खड़े हुए, उसके पीछे एक मुख्य कारण है कि ट्रांसपेरेंसी का अभाव है।
जी। जी। हम्म।
हमारे मित्र अभी प्रदीप कपूर जी कह रहे थे कि बीजेपी इसलिए विरोध कर रही, जबकि बीजेपी की तरफ से इस तरह का कोई विरोध आया नहीं।
जी।
लेकिन एक एक काल्पनिक बात कहना मुझे नहीं लगता कि उचित है।
हम्म।
और जैसा कि पांडे जी ने उसका विधिक पक्ष रखा कि सुप्रीम कोर्ट का आदेश है कि वरिष्ठतम तीन लोगों में से किसी की नियुक्ति की जाए मेरिट के आधार पर, तो कायदे की बात तो यह है कि सुप्रीम कोर्ट सर्वोच्च न्यायालय है और उसने एक जो व्यवस्था दी है वो उसके तहत ही उसी के प्रकाश में इन इन पर निर्णय होना चाहिए था।
जी। हम्म। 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 हम्म।
इसके अलावा अक्षय जी, मैं आपको एक और बात कहता हूं कि इसके ये जो नियुक्तियों को लेकर के और ये विवाद खड़े होते हैं, इसको लेकर के न्यायालय का ही एक दिशा निर्देश था कि इसके लिए एक आयोग बने जो प्रशासनिक नियुक्तियों को करे ताकि इस तरह के विवाद न खड़े हों।
जी। जी। हम्म। जी। हम्म। जी।
लेकिन सरकारें उसको फॉलो नहीं करती, फॉलो इसलिए नहीं करती कि उनको फिर उनके यहाँ से ये जो आए दिन ट्रांसफर और पोस्टिंग और नियुक्ति का जो है, जिसके कारण वो ब्यूरोक्रेसी की लॉयल्टी को अपने लिए वो कर सीख करते हैं, वो चले चली जाएगी।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
तो एक तो सबसे बड़ा पक्ष यह है कि इसके लिए एक निर्धारित व्यवस्था होनी चाहिए कि जिससे किसी तरह की नियुक्तियों में एक ट्रांसपेरेंसी को कोई का अभाव न हो और और कोई लोग तथ्यों को छिपा न सकें।
हम्म। हम्म।
जैसा कि आपने अभी बताया कि मानवाधिकार की नियुक्ति में कैट के के अध्यक्ष को नियुक्त किया गया और उसमें सीधा यह प्रावधान है कि कैट का अध्यक्ष किसी राज्य सरकार और उसमें किसी पद पर नहीं हो, हो सकता।
जी। हम्म। जी।
तो ये कहीं ना कहीं उस तथ्य को छिपाया गया होगा, इस वजह से ये नियुक्ति हुई होगी।
हम्म। हम्म। जी।
इस तरह जो अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध संस्थान के उपाध्यक्ष की नियुक्ति में बात आई,
बहुत बहुत बहुत
जी।
तो ये सारी बातें केवल इसलिए पैदा हो रही हैं क्योंकि ट्रांसपेरेंसी का अभाव है।
हम्म। हम्म।
आप Lokayukta जो बीरेंद्र सिंह जी के मामले में नियुक्ति के लिए जो सुप्रीम कोर्ट तक मामला गया और सुप्रीम कोर्ट में भी पूरे तथ्यों को नहीं रखा गया।
हम्म। हम्म। जी।
बीरेंद्र सिंह जी जिस आयोग के अध्यक्ष अभी तक हैं या उनका समाप्त हो गया, उसमें भी जो तथ्य थे कि उनके ऊपर किसी तरह की पेनाल्टी की बात थी और उसको उन्होंने जमा नहीं किया था, ये भी तथ्य छिपाया गया।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी।
तो ये केवल इसलिए होता है कि ट्रांसपेरेंसी का अभाव है और ट्रांसपेरेंसी के अभाव के नाते ये सब इस तरह की चीजें सरकार के सामने आती है।
हम्म।
सरकार को भी न्यायालय को बार बार न्यायालय को दखल देना पड़ता है।
सवाल इसी बात को लेकर उठ रहा है कि ये अभाव दूर कैसे होगा, ट्रांसपेरेंसी आखिर आएगी कैसे, कांग्रेस से हम समझने की कोशिश करते हैं। अशोक सिंह जी, आप कोई निष्कर्ष देखते हैं?
अच्छा, बड़ा सवाल उठता है। अभी हमने हाई कोर्ट के अधिवक्ता अशोक पांडे जी हैं, बड़े सम्मानित वकील हैं, उनको भी सुना और वरिष्ठ पत्रकार को भी सुना।
जी। हम्म। जी। हम्म।
सवाल बड़ा गंभीर है कि किसी भी लोकतंत्र में और लोकतंत्र की सरकार से जनता को बड़ी उम्मीद होती है और इसलिए उम्मीद होती है कि वो वोट जब करता है तो अपनी ईमानदारी से करता है कि हम जिस सरकार को चुन रहे हैं वो सरकार बड़ी सादगी से हमें हमें सुरक्षा मुहैया कराएगी, हमें नौकरी मुहैया कराएगी और रोजगार मुहैया कराएगी और एक जीवन जिएगा आदमी को।
जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
उत्तर प्रदेश में लगातार 25 साल से हम सरकार में नहीं है, कांग्रेस सरकार में नहीं है, जिस तरीके से माहौल उड़ाया जा रहा है पदों को लेकर, अगर मैं सच कहूं, अच्छे बिल्कुल ईमानदारी से कहना चाह रहा हूं कि अगर उत्तर प्रदेश में मीडिया और न्यायालय ना हो तो उत्तर प्रदेश के आम आदमी को न्याय मिलना मुश्किल है।
जी। हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
क्या कारण है?
जी।
अभी एक बार आईपीएस और आईएएस के मामले में केंद्र सरकार, जब UP सरकार ने कहा कि भाई रोज रोज जो निर्धारित है कि एक आईएएस को समय दिया जाए, जिलाधिकारी बनता है तो दो महीने के बाद उसका ट्रांसफर न किया जाए, तो आदरणीय रामगोपाल यादव जी का उसी समय बयान आ गया कि केंद्र सरकार अपने अधिकारियों को बुला सकती है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
आज भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। सवाल उठता है कथनी और करनी में।
जी।
अगर इतने ही ईमानदार अधिकारी थे, मैं मैं वर्तमान डीजीपी की बात नहीं कर रहा हूं, अगर इतनी ईमानदारी तो छह छह महीने के डीजीपी क्यों बनाए गए, दो दो महीने के गृह सचिव क्यों बनाए गए?
हम्म। जी। हम्म।
तो हालात उत्तर प्रदेश में कथनी और करनी का है।
हम्म। जी।
अगर ईमानदार सरकार होती, चार साल का कार्यकाल का वक्त बचा है, एक अधिकारी जो बड़ी मेहनत से, ऐसा नहीं कि उत्तर प्रदेश में ईमानदार अधिकारी नहीं है, बहुत सारे अधिकारी हैं, मगर भ्रष्टाचार में जो लिप्त होते हैं उन्हीं को पंचम तल में बिठाया जाएगा, तो नीचे का जो अधिकारी होता है, जो ईमानदार अधिकारी होता है, कहीं ना कहीं उसके ऊपर कुठाराघात होती है, जो कि बड़ी मेहनत से, बड़ी शिद्दत से, बड़ी पढ़ने के बाद एक अधिकारी बनता है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। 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 जी। हम्म।
और हालात क्या है कि उत्तर प्रदेश की 25 साल से सरकार है, चाहे वो बीएसपी की सरकार रही हो, सुप्रीम कोर्ट के न्यायालयों के जिस तरीके से आदेशों की अवहेलना हुई, अंबेडकर के मामलों को देखा गया, और आज भी वही कारण है, न्यायालय के विचाराधीन है, पिटीशन दाखिल की गई है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
मगर मेरा ये मामला है कि अगर इतने ही ईमानदार थे, इतने ही काबिल थे, तो चार दो साल पहले क्यों नहीं ले गए?
जी।
आखिर क्या कारण है उत्तर प्रदेश को एक ईमानदार अधिकारी, और उत्तर प्रदेश में जो हालात है क्राइम के, जो अपराध के, लगातार, कल नोएडा में भी एक बड़ी घटना हुई, एक पौष इलाके में, लखनऊ में लगातार घटनाएं हो रही है, राजधानी सुरक्षित नहीं है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो एक डीजीपी से उम्मीद होती है, वर्तमान डीजीपी, इससे पहले जो डीजीपी निर्वर्तमान, वो लगातार इस तरह कह रहे थे कि उत्तर प्रदेश में गुंडा राज है, उत्तर प्रदेश में अपराधी राज है, तो किससे कौन उम्मीद करेगा?
हम्म। हम्म। हम्म।
तो सरकार की उम्मीद है, सरकार किस तरह की है, मुख्यमंत्री क्या चाहते हैं।
हम्म।
तो एक जगह जब पावर सेंटर नहीं है, पांच जगह से जब सरकारें चलती है, लगातार हम कहते आ रहे हैं कि पांच जगह से सरकार चले, और यही कारण है कि कोई कुछ चाहता है, और यही कारण है कि कनिष्ठ अधिकारियों को ऐसी ऐसी जगह पर पावर सेंटर पर अलग अलग होने।
हम्म। जी। हम्म। ठीक है, पावर सेंटर्स उनके अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन नियम नियम कायदों की धज्जियां तो अशोक सिंह जी नहीं उड़ाई जा सकती। नियम कायदों की धज्जियां तो नहीं उड़ाई जा सकती, पावर सेंटर्स कोई भी बने रहे।
नहीं, निश्चित तौर पर बिल्कुल, ये जो जब से क्षेत्रीय दलों, अच्छा जी, जब से क्षेत्र, जब से, जब से क्षेत्रीय दलें आए हैं और इन्होंने जिस तरीके से संवैधानिक पदों पर धज्जियां उड़ाई हैं, लगातार आप देख ले, अनिल यादव वाले मामले में क्या हुआ, हाईकोर्ट ने मजबूरन हटाना पड़ा, न्यायालय ने बार बार कहा एक दिन में कहीं जांच होती है किसी अधिकारी की, अनिल यादव के मामले में एक दिन में जांच होगी, ऐसे भ्रष्ट अधिकारी को जिसको Police ढूंढ रही है।
जी। जी। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
यादव सिंह के मामले में क्या हुआ, तो कथनी और करनी में फर्क है। मुझे लगता है कि 2017 तक इस सरकार, चूंकि चुनी हुई निर्वाचित सरकार है और जनता ने मन बना लिया, ये कब लिया है उत्तर प्रदेश में जिस तरीके के हालात पैदा हो गए, लोग पलायन करने की स्थिति में, रोजगार है नहीं, बिजली है नहीं, किसान रो रहा है, बुंदेलखंड में मुझे लगता है घास की लोग रोटी खा रहे हैं,
हम्म। हम्म। जी। हम्म। ठीक है, ठीक है, कानून क्या कुछ कहता है,
नहीं, इतनी
तमाम मीडिया में कवरेज आए,
कानून में क्या कुछ प्रावधान है,
खराब स्थिति नहीं इतनी
हालात ही है, हालात ही
हम ये भी
इतनी खराब स्थिति
निश्चित।
समझने की कोशिश करते
पांडे जी
नहीं है, विषय
हैं।
मान लीजिए,
पर आइए।
ठीक है, ठीक है सर।
मान लीजिए पांडे जी,
अशोक पांडे जी,
नहीं, विषय पर आइए,
लखनऊ राजधानी में अभी
अशोक
विषय पर आइए।
होटल व्यवसायी को गोली
अरे ठीक है,
पांडे जी, कानून
मार दी गई, तो एक
कोई बात नहीं।
क्या कुछ कहता है?
डीजीपी की उम्मीद है ना अशोक पांडे जी,
आरोप प्रत्यारोप तो लगते ही हैं, और जब इस तरह की
जी
डीजीपी क्या उम्मीद करेगा?
बहस होती है तो सरकार कटघरे में खड़े होती है, क्योंकि सरकार के स्टेप कुछ ऐसे होते हैं।
न, मैं कह रहा हूँ कानून की, मैं कानून की बात किया जाए, उत्तर प्रदेश नहीं, ये कहना कि उत्तर प्रदेश लोग पलायन कर रहे हैं उचित नहीं है।
जी।
निश्चित तौर पर पलायन कर
जी।
नहीं नहीं, कोई नहीं, कोई ऐसा नहीं है, ऐसी कोई
रहे हैं। नहीं कहा पांडे जी आप
हम्म।
स्थिति नहीं है।
वकील हैं, इसलिए आम आदमी की एफआईआर नहीं लिखे, जिस प्रदेश में थाने, जिस प्रदेश में नहीं विषय कानून के ना,
लेकिन बात बा, नहीं, विषय विषय कानून की है, विषय कानून का है।
ठीक है, ठीक है अशोक सिंह जी, अशोक पांडे जी, कानून क्या कहता है?
कानून की रक्षा कौन करेगा? डीजीपी अगर न्याय नहीं देगा, थाने में एफआईआर लिखी नहीं जा रही है, पत्रकार जलाए जा रहे हैं, महिलाएं जलाई जा रही है, किसकी जिम्मेदारी है?
अगर सरकार की तरफ से इस तरह के फैसले बार-बार लिए जाते हैं, तमाम नियुक्तियां कटघरे में खड़ी होती हैं, तो ऐसे में क्या कानून कहता है हमारा?
अदालत तो बाद में आएगा ना, थाने में आदमी की एफआईआर नहीं लिखी जा रही।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कानून मंत्री भी हैं, इसलिए मैं चाहूंगा कि किसी भी फाइल पर दस्तखत करने के पूर्व वे उस संबंधित कानून को पढ़ें, क्योंकि जो उनके कानूनी सलाहकार हैं वे निहायत ही मूर्ख हैं और उनको गलत फैसले लेने के लिए की सलाह दे रहे हैं।
हम्म। जी। हम्म। जी।
अभी जो कैट, अभी जो यहाँ कैट के चेयरमैन की नियुक्ति हुई, एस आर आलम साहब की नियुक्ति हुई, जो सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल एक्ट है उसमें स्पष्ट प्रावधान है कि कोई व्यक्ति जो कैट का चेयरमैन होगा वो राज्य सरकार में या केंद्र सरकार में किसी प्रकार की नियुक्ति के अयोग्य होगा।
जी। हम्म। हम्म। जी।
इसी तरह का प्रावधान, इसी तरह का प्रावधान ट्राई एक्ट में था और इसीलिए जब नृपेंद्र मिश्रा साहब को की नियुक्ति करनी हुई तो मोदी साहब को कानून में संशोधन करना पड़ा केंद्र सरकार को, और तब वो अपना प्रमुख सचिव नियुक्त कर पाए।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
Lokayukta एक्ट में भी इसी तरह का प्रावधान है कि Lokayukta will not be eligible for any appointment in the state.
जी। ji.
ठीक है, तो ये, ये तमाम एक्ट में जो भी प्रमुख पद पर नियुक्तियां होती हैं उनमें ये भी होता है कि अगर आप इस पद पे आ रहे हो, अगर आप राष्ट्रपति हो रहे हैं तो फिर आप चपरासी नहीं बनोगे।
हम्म। जी।
ठीक है, या आप कोई दूसरा पद धारण नहीं करोगे तो जहां जहां एक्ट में प्रावधान है, अगर एक्ट में क्लियर प्रावधान था तो मुख्यमंत्री को या पांच लोग जो बैठे, छह लोग बैठे, उन्होंने क्यों
हम्म जी। जी सर, दरअसल मेरा सवाल यह था, ये तो आपने बता दिया कि मुख्यमंत्री को उस कानून के बारे में पढ़ लेना चाहिए कि नियम कायदे क्या कहते हैं नियुक्ति के मामले में। Lokayukta का मामला सुप्रीम कोर्ट में अभी भी अटका हुआ है। डीजीपी की नियुक्ति को लेकर हाईकोर्ट में चुनौती दे दी जाती है। अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध संस्थान के उपाध्यक्ष को हटाने के लिए निर्देश हाईकोर्ट की तरफ से दे दिए जाते हैं। राज्य मानवाधिकार आयोग अध्यक्ष की नियुक्ति का मामला भी हाईकोर्ट पहुंचता है। अगर बार बार एक के बाद वही गलती सरकार की तरफ से दोहराई जाती है, नियमों का नियमों को अनदेखा करने की कोशिश की जाती है, उस सूरत में हमारा कानून क्या कहता है? मेरा सवाल यह था पांडे जी।
सरकार को नहीं, सरकार को अपनी देखिए कानून जहां जहां स्पष्ट कानून है वहां पर भी उसका उल्लंघन हो रहा है।
हम्म।
देखिए कहीं पर होता है कि कहीं होता है कि एक कानून है, उसको आप थोड़ा सा हल्का ट्विस्ट कर सकते हैं, हल्का से इंटरप्रेट कर सकते हैं और किसी को अपॉइंट कर सकते हैं।
जी।
जैसे तमाम राज्य मंत्री का दर्जा देते हैं, उसमें कोई कानून नहीं है, उसमें आपने किसी को दे दिया, किसी को सलाहकार बना दिया, कानून नहीं है इसलिए आप करते हो, कोई बात नहीं, चलो करते रहो, थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट चलता रहता है।
हम्म।
लेकिन जहां पे स्पष्ट कानून है और वहां उनका उल्लंघन, संसद ने कानून बनाया, विधानमंडल ने कानून बनाया है, कानून का ही शासन है, कानून नहीं, कानून से ही Akhilesh Yadav मुख्यमंत्री बने हैं, तो उसका उल्लंघन निश्चित रूप से एक, एक जो है ऐसी स्थिति है कि जो, जो, जिस पर सीरियसली सरकार को विचार करना चाहिए।
जी। हम्म। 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 जी। अब याचिका दाखिल हो चुकी है, इस मामले में क्या कुछ हो सकता है?
कानून का
इस मामले में क्या कुछ हो सकता है कोर्ट की तरफ से?
नहीं, मुझे तो, मुझे तो लगता है कि दोनों नियुक्तियां इनकी गलत हैं। इनकी मानवाधि जो मानवाधिकार आयोग में इन्होंने एस आर आलम को नियुक्ति किया वो भी गलत है, ठीक है, क्योंकि उसमें भी कानून का उल्लंघन है।
हम्म। जी।
ये भी सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट है वो, वो भी सुप्रीम कोर्ट को, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जब तक राज्य सरकार या केंद्र सरकार इस विषय में कानून नहीं बनाती तब तक यह जो मेरा जजमेंट है यह आर्टिकल 142 के तहत एक कानून माना जाएगा और इसके हिसाब से डीजीपी और प्रमुख पदों पर नियुक्तियां की जाएंगी और डीजीपी का चयन तीन सीनियर मोस्ट तीन में से ही होगा।
हम्म। जी। जी। ठीक है। हम्म। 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 ठीक है।
तो आखिर चौदह नंबर पर चौदह नंबर के व्यक्ति को क्यों किया गया?
प्रदीप कपूर साहब, जी ठीक है। प्रदीप कपूर साहब, सवाल इसी बात को लेकर उठ रहे हैं कि एक तरफ हम नियम कायदों में बंधे होते हैं और एक तरफ इन नियम कायदों से परे होकर फैसले इस तरह से ले लिए जाते हैं, मनमाने तरीका अख्तियार किया जाता है नियुक्तियों के मामले में। उत्तर प्रदेश में नियुक्तियों को लेकर ये कोई पहला विवाद नहीं है। तकरीबन चार साल इस सरकार को होने को है, चाहे UP पीएससी के चेयरमैन को लेकर फैसला हो या फिर जो तमाम नियुक्तियों को लेकर सवाल खड़े होते रहे हैं। सवाल ये उठता है कि क्या इस तरह की नियुक्ति में अंतिम फैसला अदालत की तरफ से होगा?
देखिए, अगर सरकार जो नियम कानून और जो ट्रांसपेरेंसी और जो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा अगर जो एक norms बनाए गए हैं, अगर उसको फॉलो करती रहे तो इस तरह का अदालत में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
जी।
सरकार किसी भी की हो, चाहे समाजवादी पार्टी की हो या बीजेपी की हो या बीएसपी की भी हो, सरकार तो सरकार होती है और चीफ सेक्रेटरी और डीजीपी हर सरकार में रहते हैं और इस तरह की जो नियुक्तियाँ हैं उसके लिए एक सेट norms होने चाहिए और उस norms को फॉलो करना चाहिए ताकि इस तरह का विवाद ना हो।
जी। हम्म। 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 लेकिन उसके बावजूद इस तरह के norms को लेकर विवाद की स्थिति उत्पन्न होती है। सभी खास मेहमान हमारे साथ लगातार जुड़े हुए हैं। हम एक ब्रेक के लिए रुक रहे हैं। ब्रेक के बाद भी हमारी यह चर्चा जारी है कि उत्तर प्रदेश में नियुक्तियों को लेकर राज्य सरकार आखिर हमेशा क्यों विवादों में रहती है। सरकार अपने चहेतों को मलाईदार पदों पर बैठाने का आरोप सरकार पर लगता है और हमेशा आरोप लगते रहे, लेकिन उसके बावजूद सरकार नियमों की अनदेखी आखिर क्यों करती है। एक ब्रेक के लिए रुक रहे हैं, फौरन हाजिर होता है।